गुड मॉर्निंग, नमस्कार, प्रणाम, जय हिंद। कैसे हैं भाई आप सभी? उम्मीद करता हूं सारे लोग स्वस्थ हो गए, मस्त हो गए, जबरदस्त हो गए। और दोस्तों जैसा आप सभी को पता है कि रोजाना सुबह पांच बजे मैं आप सभी के साथ मुखातिब हो जाता हूं, तो उसी क्रम के तहत आज फिर घड़ी में सुबह के पांच बज चुके हैं। स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार SSC Adda247 पर। भाई जल्दी से एक बार ये बता दो, मेरी ऑडियो वीडियो सब कुछ क्लियर है? पलटन सभी को आवाज मेरी क्लियर आ रही है, वीडियो क्लियरली दिख रही है, कोई दिक्कत, कोई किल्लत, कोई समस्या, कोई परेशानी किसी को? Good morning, good morning, good morning everyone, सभी को गुड मॉर्निंग, सभी को नमस्कार, सभी को प्रणाम, सभी को जय हिंद, सभी को राधे राधे, सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और बहुत सारे से नाम मुझे दिखाई दे रहे हैं दोस्त, एक साथ अगर मैं सबके नाम ले पाऊँ ये पॉसिबल नहीं है, तो एक बार मैं सबको एक साथ गुड मॉर्निंग, नमस्कार, प्रणाम, जय हिंद, राधे राधे और खुश रहो सारे के सारे लोग, है ना। आ, सब ठीक है ना? कोई दिक्कत, कोई किल्लत ऑडियो में, वीडियो में किसी भी प्रकार की? आज बहुत मजा आने वाला है क्योंकि आज हम लोग कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे कई। पलटन एक बार जरा जल्दी से बता दो कि आप सब कुछ ठीक है कि नहीं है, जल्दी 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 एक बार देख के बता दो कि audio video everything is okay. I think अभी ठीक होगा, अभी जो बफर कर रहा था वो दिक्कत समाप्त हो गई होगी, तो मेरे को जल्दी से एक बार क्लियर कर दो कि सब कुछ ठीक हो गया है तो मैं स्टार्ट कर लूँ uh, कहानी को। क्लियर है ना? चलो बेहतर है। तो एक बार फिर से यार सबको गुड मॉर्निंग, नमस्कार, प्रणाम, जय हिंद, राधे राधे, सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने परिवार SSC Adda247 पर। और जैसा मैं आपको बता रहा था कि आज बहुत ज़्यादा मजा आने वाला है क्योंकि अभी तक हम लोगों ने टॉपिक अगर मैं बात करूं तो डिस्कस नहीं किया था। अभी तक हम लोग जितनी भी चीज़ें डिस्कस कर रहे थे, हम लोग प्रैक्टिस सेट डिस्कस कर रहे थे, टॉपिक हम लोग संडे को कर रहे थे। लेकिन ये पहला ऐसा वीक है जहां पर मैं टॉपिक आपके लिए लेकर आया हूं एंड प्रॉमिस कर रहा हूं दोस्त, जैसी आपने इस पर एक लाइन देखी होगी, अगर आप लोग नोटिस कर पा रहे होगे तो दैट is the मैं तो भुला कर दिखा देना है ना। तो बस मैं वही चीज कहने जा रहा हूं, एक बार इस क्लास को देख लो, एक बार जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं आना, एक बार बस इस क्लास को देख लेना और जिंदगी के अंदर कभी अगर क्लॉक का क्वेश्चन गलत कर दो तो मुझे बता देना। पूरी जिंदगी में कभी आपको इस क्लॉक का क्वेश्चन में कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, मेरा प्रॉमिस है। बस एक बार अगर आपने उस कॉन्सेप्ट को समझ लिया, उस पूरे के पूरे डिटेल जो एक होता है ना कि एक बेस को समझ गए, उसकी नींव को समझ गए, तो फिर कभी जिंदगी के अंदर इस चीज में कभी परेशान नहीं होने वाले हो। तो तैयार हो सारे के सारे? जल्दी से बता दो एक बार, है ना, करने के लिए आज दंगल तैयार हो सारे। बहुत जबरदस्त सेशन होने वाला है एंड मैं प्रॉमिस कर रहा हूं कि जितने डिटेल में मैं आपको बताने वाला हूं हर एक स्टेप। एक चीज होती है कि रट्टा लगा देना, हम लोग कई लोग होते हैं जो रीजनिंग के अंदर भी चीजों में रट्टा लगा देते हैं, लेकिन मैं प्रॉमिस कर रहा हूं आपको एक छोटी सी लाइन भी याद नहीं करनी पड़ेगी, आपको हर एक चीज बस समझनी है। एक बार दिमाग में बैठ गई तो ऐसा सीख जाओगे कि कल को जरूरत पड़ जाए तो कहीं भी खड़े होकर क्लॉक का चैप्टर दो मिनट में पढ़ा दो कि बस चलो क्लॉक में पढ़ाता हूं आज, है ना, तो वैसे पढ़ने वाले।
ठीक है, चलेगा। तो कर लेते हैं शुरू कहानी को दोस्त। और सबसे पहले बात करते हैं आज का शुरुआत, आज के फिर सुबह की शुरुआत करते हैं। वही सूर्यदेव को नमस्कार करते हुए एक नई सुबह है, एक नया उदय है और फिर एक नया आगाज करने का मौका हम सभी को मिल रहा है। तो वैसा ही कुछ आज के दिन हम करने वाले हैं। बाकी एक मोटिवेशनल थॉट आज के दिन जो है वो रितिका का रहा है कि हौसले की तरकश में कोशिश का वो तीर जिंदा रखो, हार जाओ चाहे जिंदगी में सब कुछ मगर फिर से जीतने की उम्मीद जिंदा रखो, है ना। तो कई बार ऐसा लगे कि मैं हार रहा हूँ, कई बार ऐसा लगे कि मैं गिर रहा हूँ, लेकिन उसके बावजूद भी एक उठने की, लड़ने की और फिर से खेलने की उम्मीद वापस होनी चाहिए। बचपन में होता था ना, कभी क्रिकेट मैच खेलने गए तो क्या करते थे, आज अगर जीरो पे आउट हो गए तो क्या कल खेलने नहीं जाते थे? जाते थे ना। सोचते थे कल मारूंगा यार इसको, कल इसके ओवर में दो छक्के तो मारने ही मारने हैं, होता था ना दिमाग के अंदर। तो कुछ वैसे ही अपनी जिंदगी में रखो दोस्त कि अगर लग जाए एक बार कि यार इस एग्जाम में रह गया, कोई बात नहीं, अगली बार मौका मिलेगा तो इस एग्जाम को धुल देंगे बिल्कुल एकदम, है ना, पूरे ओवर में छक्के छक्के मारने वाले हैं। तो कुछ वैसे ही अपने को रखना है, ठीक है भाई दोस्त। तो कर लेते हैं तैयार। एंड मैं प्रॉमिस कर रहा हूं दोस्त, पूरे यूट्यूब के ऊपर अगर आपने ऐसा पढ़ा हो तो मुझे बता देना आज क्लास के बाद कमेंट करके। बहुत जबरदस्त सेशन होने वाला है। कॉन्सेप्ट जब मैं पढ़ाता हूं तो पूरे दिल से पढ़ाने वाला हूं आपको, तो दिल से ही आपको पढ़ना है, समझ में आ रहा है ना। बस एकदम दिल के तार जुड़ जाने चाहिए और ऐसे जुड़ जाने चाहिए कि धुन अलग निकलेगी आज, ठीक है। तो बहुत मजा आने वाला है। शुरुआत करते हैं कहानी की और आज के दिन घड़ी पे बात कर लेते हैं। घड़ी सबको देखनी आती है, पहले मेरे को ये बताओ जल्दी से, शुरू हो चुका है चैप्टर अपना। घड़ी सबको देखनी आती है, सबको जय हिंद जय हिंद जय हिंद मेरे लाल, जल्दी जल्दी। घड़ी देखनी आती है कि नहीं आती है, है ना। ये वाली ऐसा तो नहीं करता कोई अब भी कि मतलब हाँ मम्मी बड़ी वाली सुई जो है वो आठ पे दे रखी है, छोटे वाली सुई जो है वो तीन पे दे रखी है, बताओ कितने बज गए, ऐसे तो नहीं पूछते हो? अब देख लेते हो ना खुद से कि कितना टाइम हो रहा है। तो घड़ी जब भी हम बात करते हैं घड़ी की, तो घड़ी के अंदर खास करके तीन सुइयां होती हैं। घड़ी के अंदर कितनी सुइयां होती हैं? तीन सुइयां होती हैं। कौन कौन सी सुइयां और कैसे कैसे उन पर बात करेंगे उस पर बात कर लेते हैं, उस पर समझ लेते हैं। देखो मेरे लाल, सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो जो ये वाली सुई है इसको बोलते हैं हम कौन सी सुई, इसको बोलते हैं मिनट एंड, मानते हो ना? मिनट एंड बोले तो मिनट वाली सुई, ये कहलाती है तुम्हारी मिनट वाली सुई। इसको बोलते हैं आवर एंड, आवर एंड बोले तो घंटे वाली सुई, और ये कहलाती है तुम्हारी सेकंड एंड, सेकंड एंड बोले तो सेकंड वाली सुई। यही तीन होती है, जल्दी बताओ हाँ या ना। ये तीन प्रकार की सुइयां होती हैं घड़ी के अंदर। एक मिनट एंड मतलब मिनट वाली सुई, एक आवर एंड मतलब अवर घंटे वाली सुई, और एक आपकी सेकंड एंड मतलब सेकंड वाली सुई, है ना। अब इन तीन सुइयों पे हमको क्या करना होता है, कंप्लीटली पूरे के पूरे चैप्टर को रन कराना होता है। इन तीन सुइयों के इर्द गिर्द ही हमारी पूरे घड़ी की हर एक टाइमिंग बैठती है। अब इसमें भी जो एग्जाम की बात आती है, इसमें भी जब कॉन्सेप्ट की बात आती है तो हमें किन दो सुइयों के साथ खेलना पड़ता है उस पर बात कर लेते हैं। जो पूरा चैप्टर रन करता है वो आपकी इस घंटे वाली सुई और इस मिनट वाली सुई के इर्द गिर्द करता है। समझ में आ रहा है? इस घंटे वाली सुई और इस मिनट वाली सुई के इर्द गिर्द करता है। जो घड़ी आपने अब तक घर के अंदर देखी, आप हर एक क्वेश्चन को वैसे उसी से करोगे, आप अलग से कुछ नहीं करोगे। आप ऐसा नहीं कि कोई बड़े बड़े फॉर्मूले बनाओगे, बड़े बड़े कुछ और करने वाले, कुछ नहीं करने वाले हो। आपने जो अब तक देखा है, आपने जो अब तक सीखा है, आप उसी से चीजों को निकालोगे, ठीक है। उन्हीं से रिलेट करेंगे हम लोग हर एक चीज को। चलो बात कर लेते हैं कैसे करेंगे गुरुजी। देखो सबसे पहले मुझे ये बताओ, हम एक एक करके हर एक सुई पे बात कर लेते हैं, ठीक है। पहले हम वन बाई वन हर एक सुई पे बात कर लेते हैं। अच्छा मेरे को एक चीज और क्लियर करो, रट्टा लगाना है तो मैं आपको सीधे दो तीन लाइनें लिखवा दूं, वो याद कर लेना, क्वेश्चन हो जाएंगे। या समझना है, क्या चाहते हो, जो तुम बोलो वैसे पढ़ाऊंगा।
जल्दी, क्योंकि पढ़ना तुमको है। अगर आपको सिर्फ रट्टा लगाना है, अगर आपको ऐसा लगता है कि सिर्फ हमको सर आंसर निकलवा दो, खाली क्वेश्चन सिलेबस पूरा करवा दो बस, उससे ज्यादा कुछ नहीं पढ़ना, हमको नहीं फर्क पड़ता कि क्या होता है, तो, तो मैं तुमको दो तीन चीजें याद करवा दूं और वो याद कर लो और जाके क्वेश्चन कर लेना, कोई दिक्कत नहीं, क्वेश्चन होता रह जाएगा, है ना। और अगर समझना है तो फिर दिमाग और दिल दोनों लगाने पड़ेंगे, है ना। बिल्कुल प्यार कर लो इससे, फिर सच्ची मोहब्बत। चलो तो समझ लेते हैं, सब लोग लिख रहे हैं समझना है, तो सबको फिर समझना है, तो फिर समझने वाले तरीके से दिमाग यहीं पर लग जाना चाहिए, ठीक है। तो इधर उधर की कोई बात अभी बीच में नहीं होगी जितनी देर कॉन्सेप्ट पढ़ाऊंगा, सिर्फ पढ़ाई, ठीक है। अब देखो होगा क्या, सबसे पहले हम बात करते हैं मिनट एंड पे, कौन सी मिनट वाली सुई पे, समझना। पहले हम किस पे बात कर रहे हैं, मिनट एंड, मतलब मिनट वाली सुई, ये कहलाती है आपकी मिनट वाली सुई, इस पर बात करते हैं, बाकी सबको भूल जाते हैं, ठीक है। जो आपकी मिनट वाली सुई होती है ना, इस पर चर्चा कर लेते हैं, कैसे बात करेंगे, कैसे ये पूरी की पूरी रन करती है। देखो अगर मैं मिनट वाली सुई पे बात कर रहा हूं, अगर मैं आपका मिनट एंड पे बात कर रहा हूं, तो मिनट एंड कैसे काम करती है, मिनट एंड के बारे में मेरे को इतना बताओ। देखो एक एक जब कभी भी कोई भी सुई है ना, तो हर एक सुई का एक साइकिल होता है, हर एक सुई का क्या होता है, कंप्लीट एक आपका एक साइकिल होता है। तो मुझे एक बताओ, एक साइकिल में कितना डिग्री होता है? एक साइकिल के अंदर जो आपका डिग्री में अगर मैं बात करूं तो एक साइकिल के अंदर जो डिग्री होता है वो होता है 360 डिग्री। ये तो सबको पता होगा, एक चक्कर 360 डिग्री का होता है, बोलो हाँ या ना। एक चक्कर कितने डिग्री का होता है भाई, जल्दी से बताओ। 360 डिग्री का होता है मेरे लाल, सबको पता है ना कि एक चक्कर मतलब गुरुजी अगर मैं यहां से शुरू करूं अपनी पिक्चर को और लौट के मैं इसी पॉइंट पर पहुंच जाऊं तो मैंने एक चक्कर लगा दिया, है ना। और जब मैंने एक चक्कर, जब मैं जहां से चला घूम फिर के वहीं आ गया तो वो कहलाता है मेरा एक साइकिल, वो कहलाता है मेरा एक चक्कर, याद रहेगा। मैं जहां से चला मैं घूम फिर के वहीं आ गया तो वो कहलाता है एक साइकिल, मैंने एक चक्कर पूरा कर लिया और वो 360 डिग्री का होता है, ठीक है। तो मुझे ये बताओ ये एक साइकिल कितनी देर में पूरा करती है, जल्दी से, एक चक्कर कितनी देर में पूरा करती है मिनट वाली सुई आपके हिसाब से, आप बताओ पहले मुझे, फिर मैं समझाऊंगा जल्दी से। कितने लोगों को पता है जो मिनट वाली सुई होती है उसका एक साइकिल एक चक्कर कितनी देर में पूरा होता है, है ना, एक घंटे में। बाकी जल्दी जल्दी चलिए, काफी सारे 24 घंटे में, अरे वाह, हम्म क्या करना चाह रहे हो मेरे लाल, बहुत लंबा नहीं चलेगा तुम। देखो होता क्या है समझो, अगर आपने कभी सुई को देखा हो, घड़ी को देखा हो, तो आपने एक चीज नोटिस करी होगी। जैसे मान लो पाँच बजे, जैसे आप अब हम लोग सुबह पढ़ाई करते हैं, हम लोग सुबह उठते हैं पाँच बजे के टाइम पर उठते हैं, पाँच बजे उठ के हम लोग पढ़ते हैं रोज क्लास में। तो पाँच बजे के टाइम पर जो सुई होती है वो कैसे होती है घंटे वाली, ये बताओ हमको। जो पाँच बजे का टाइम होता है वो कुछ इस प्रकार से होता है, बोलो हाँ या ना, काफ़ी हद तक कुछ इस प्रकार से होता है, ऐसे बजते हैं पाँच, है ना।
अगर पांच बजे के टाइम पर घड़ी की सुइयां ऐसे होती हैं तो ये मिनट वाली सुई ऐसे चलते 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 इस चक्कर को कितनी देर में पूरा करती है? छह बजे के टाइम फिर यहीं पे मिलेगी। बोलो हाँ या ना, मिलेगी कि नहीं मिलेगी? भाई अगर पांच बजे यहां पर है मेरे लाल तो छह बजे के टाइम पर फिर यहीं पे होगी, हाँ या ना? होगी ना। छह बजे फिर से ही होगी, घंटे वाली यहां पहुंच जाएगी तो छह बज जाएंगे। मतलब एक घंटे के अंदर लौटकर वहीं पहुंच जाती, मानते हो ना? एक घंटे के अंदर लौट के कहां पहुंच गई मेरे लाल? फिर से वहीं पहुंच गई, बोलो हाँ या ना? एक घंटे के अंदर 360 डिग्री का कोण कवर कर लिया। सबको क्लियर हो रहा है ये पॉइंट? मिनट वाली सुई कितनी देर में 360 डिग्री का कोण कवर करती है? बोले गुरुजी एक घंटे में 360 डिग्री का कोण कवर कर लेती है। और अगर एक घंटे में 360 डिग्री कवर कर रही है तो मैं एक घंटे को मिनट में कन्वर्ट कर लूंगा, मिनट में बदल लूंगा। मैंने कहा भैया एक घंटे के अंदर कितने मिनट होते हैं? बोले गुरुजी 60 मिनट होते हैं, है ना, 60 मिनट। बोले ठीक है, 60 मिनट में कितना कवर कर रही है? बोले 360 डिग्री कवर कर रही है। अगर 60 मिनट में मिनट वाली सुई 360 डिग्री कवर कर रही है तो मुझे यह बताओ एक मिनट की वैल्यू कितनी होगी, जल्दी से। अगर 60 मिनट में 360 डिग्री कवर कर रही है तो एक मिनट के अंदर कितना कवर करेगी, जल्दी बताओ हमको सारे के सारे, कितना कवर करने वाली है? एक मिनट के अंदर 6 डिग्री कवर करेगी, क्या बात है, 30 डिग्री कवर करेगी, 5.5 डिग्री कवर करेगी। अरे मेरे लाल बहुत सिंपल सी प्रोसेस है, आप लोगों ने गणित में पढ़ा होगा ना। अगर 60 मिनट में 360 डिग्री है तो एक मिनट में कितना होगा? एक मिनट की वैल्यू निकालने के लिए 360 को इस 60 से भाग कर दोगे ना, बोलो हाँ या ना? 360 को इस 60 से भाग कर दोगे और 360 को अगर इस 60 से भाग करोगे, जीरो से जीरो काटो, छह कम छह, छह छह छत्तीस, कितना निकल के आ रहा है? तो एक मिनट की वैल्यू निकल के आ गई कि एक मिनट में मिनट वाली जो सुई होती है वो 6 डिग्री घूमती है। एक मिनट में मिनट वाली सुई कितना डिग्री घूमती है? 6 डिग्री घूमती है। तभी तो 60 मिनट में 36 घूमेगी, वो सॉरी 360 घूमेगी। 60 से इधर गुणा करो, 60 से इधर गुणा करो, देखो 60 मिनट में कितना आ जाएगी, 360 आ जाएगी। तो ये वैल्यू समझ में आई? जल्दी बताओ हाँ या ना? याद तो नहीं करना पड़ेगा। क्लियरली वैल्यू समझ में आ रही है कि सर अगर कोई तुमसे पूछे एक मिनट में मिनट वाली सुई कितने डिग्री का कोण बनाती है, एक मिनट में मिनट वाली सुई कितना डिग्री आगे जाती है, तुम्हारे पास इसका जवाब होना चाहिए कि 6 डिग्री आगे जाती है। और इसको रटना नहीं है, समझना है। हमको पता है सर 60 मिनट में 360 डिग्री तो एक मिनट में 6 डिग्री, बात खत्म। काय को याद करें हम? क्लियर है ना? मिनट वाली सुई का रोटेशन क्लियर हो गया दोस्त? जल्दी बताओ, मैं फिर दूसरी सुई पे चलूंगा, फिर दोनों को कनेक्ट करूंगा। मैं एक एक करके समझाऊंगा आपको, पहले मिनट वाली सुई, फिर घंटे वाली सुई, फिर दोनों को जोड़ेंगे, उससे पूरी हमारी घड़ी बन के आएगी। ठीक है, वन बाई वन चले आगे। चलो बहुत शानदार गजब। ठीक, आगे बात करते हैं और अब थोड़ा सा चलते हैं घंटे वाली सुई की तरफ। अब हम आगे दूसरी सुई, दूसरी सुई हमारी कौन सी बोले? Our and. Our and बोले तो ये वाली सुई, ये घंटे वाली सुई होती है। ठीक है, इस पर बात करते हैं, इसको कहते हैं our and. ठीक है, घंटे वाली सुई।
अब इस पर भी सेम चर्चा करेंगे, इसकी भी हम सेम रोटेशन को पहले फाइंड करेंगे और फिर हम समझेंगे कि क्या होता है। देखो घंटे वाली सुई पे अगर मैं बात करूं कि घंटे वाली सुई कैसे रोटेट कर रही है, घंटे वाली सुई कैसे आ, कहीं ना कहीं अगर हम बात करें तो घूम रही है, तो आप क्या करोगे घंटे वाली सुई के रोटेशन को निकालने के लिए? सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि अगर मैं बात करूं एक घंटे के अंदर घंटे वाली सुई कितना घूमती है, जल्दी से बताओ। एक घंटे में अगर, चलो एक घंटा में छोड़ो, एक घंटे में छोड़ो, मैं एक घंटे की बात ही नहीं कर रहा, मैं एक चीज एक, एक चीज की बात करता हूं पहले कि अगर मैं इसका भी एक साइकिल की बात करूं, एक चक्कर की बात करूं, एक साइकिल इसका भी 360 का होगा, बोलो हाँ या ना, जल्दी से बताओ भाई। किसी का भी एक साइकिल की अगर हम बात करेंगे तो 360 डिग्री का ही होगा, क्योंकि साइकिल तो भाई होता है कंप्लीट भाई, एक चक्कर पूरा का पूरा है ना, साइकिल तो कंप्लीट एक चक्कर होता है, तो मतलब इसका भी 360 डिग्री का होगा। अब अगर मैं बात कर रहा हूं एक साइकिल 360 डिग्री का, तो मुझे यह बताओ ये अपना एक साइकिल कितनी देर में कंप्लीट करती है, जल्दी से। घंटे वाली सुई अपना एक साइकिल कितनी देर में कंप्लीट करती है मेरे लाल, जल्दी से बताओ कितना टाइम लेगी वो अपना पूरा का पूरा एक साइकिल कंप्लीट करने में? 12 घंटे, 24 घंटे, आधा घंटा, 30 घंटे, 24 घंटे। चलो मेरे लाल समझो, मान लो सुबह के 10 बजे, मान लो सुबह के 10 बजे ये घंटे वाली जो सुई है वो 10 पर दिख रही है तुमको, तो लौट के 10 पे कब आएगी? एक घंटे बाद 11 पे, एक घंटे बाद 12 पे, एक घंटे बाद 1 पे, एक घंटे बाद 2 पे, फिर एक घंटे बाद 3 पे, फिर 4 पे, फिर 5 पे, फिर 6 पे, फिर 7 पे, फिर 8 पे, फिर 9 पे, फिर लौट के 12 घंटे बाद 10 पे आएगी कि नहीं आएगी? जल्दी से बताओ। लौट के 12 घंटे के बाद 10 पे आएगी कि नहीं आएगी? अगर सुबह के 10 बजे 10 पे है तो रात के 10 बजे ऑटोमेटिकली 10 पे होगी। सुबह के 5 बजे 5 पर है तो शाम के 5 बजे ऑटोमेटिकली 5 पे होगी। 12 घंटे का वक्त लगता है उसको अपना एक चक्कर पूरा करने में। कितना टाइम लगता है मेरे लाल? 12 घंटे। समझ में आ रहा है ना? रट्टा लगाने की जरूरत तो नहीं है कि 12 घंटे का टाइम लग रहा है इसको लौट के 10 पे आने में। तो घंटे वाली सुई की अगर मैं बात करूं कितनी देर में एक साइकिल कंप्लीट करेगी, तो 12 घंटे के अंदर अपना एक साइकिल कंप्लीट कर लेगी। जल्दी बताओ, 12 घंटे के अंदर अपना एक साइकिल कंप्लीट कर लेगी। क्लियर है सबको यहां तक? जल्दी से दोस्त, कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं है किसी को? 12 घंटे के अंदर कितना करती है? 12 घंटे में उसने अपना एक चक्कर पूरा कर लिया, अपना एक साइकिल कंप्लीट कर लिया। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। अब अगर 12 घंटे में अपना एक साइकिल कंप्लीट कर रही है तो मुझे एक घंटे की वैल्यू निकाल के दो जल्दी से। एक घंटे की वैल्यू कितनी आएगी जल्दी से बताओ। आपके हिसाब से अगर 12 घंटे में कोई चीज 360 डिग्री घूम रही है तो वो एक घंटे में कितना डिग्री घूमती होगी, जल्दी बताओ। अगर 12 घंटे में वो 360 डिग्री घूम रही है तो एक घंटे में कितना घूमेगी? बहुत शानदार, गजब, जिंदाबाद यार, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही है सारे, है ना। अगर हम बात करें गुरुजी 12 घंटे में 360 है तो एक घंटे में 360 बटा 12, 12 एकम 12, 12 तीन छत्तीस, 30 डिग्री कितना आ जाएगा मेरे लाल? एक घंटे की वैल्यू आ जाएगी 30 डिग्री। याद रहेगी? जल्दी बताओ, एक घंटे में कितना घूमेगी? 30 डिग्री घूमेगी। अगर कोई पूछता है भाई कि घंटे वाली सुई एक घंटे में कितना डिग्री घूमेगी, आपका जवाब होना चाहिए कि सर 30 डिग्री घूमेगी। आ जाएगा ये जवाब? जल्दी से बताओ, हाँ या ना?
सबका जवाब ठीक। अब अगर मैं इसी को आपसे मिनट में कन्वर्ट करवाऊं, मैं कहूं ठीक है ये तो तुमने निकाल लिया कि एक घंटे में 30 डिग्री घूमती है, लेकिन इसका रिलेशन अगर तुमको, इसका संबंध अगर तुमको मिनट में ज्ञात करना है तो कैसे ज्ञात करोगे? मतलब एक घंटे के अंदर होते हैं 60 मिनट, होते हैं कि नहीं होते हैं ये बताओ। एक घंटे को मैं 60 मिनट लिख सकता हूं दोस्त, एक घंटे को मैं 60 मिनट लिख सकता हूं, हां या ना? एक घंटे में 60 मिनट होते हैं, 60 मिनट रख दिया, 60 मिनट बराबर 30 डिग्री के, तो एक मिनट की वैल्यू कितनी आएगी जल्दी से बताओ दोस्त। एक मिनट में घंटे वाली सुई कितना डिग्री घूमेगी? एक मिनट के अंदर घंटे वाली सुई कितना डिग्री घूमेगी दोस्त? बहुत शानदार, गजब, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अगर हम एक घंटे की वैल्यू की बात करें, मतलब गुरुजी एक घंटे में 60 मिनट होते हैं, 60 मिनट में 30 डिग्री, तो एक मिनट में कितना बोले? 30 बटा साठ, तीस बटा साठ, जीरो से जीरो, तीन ही कम तीन, तीन दूनी छह, बोले एक मिनट में सर आधा डिग्री घूमेगी। एक मिनट में घंटे वाली सुई कितना डिग्री घूमेगी? बोले आधा डिग्री घूमेगी गुरुजी। याद रहेगा, अगर कोई पूछता है तुमसे कि ये बताओ एक घंटे में घंटे वाली सुई कितना डिग्री घूमती है, जवाब दोगे 30 डिग्री। कहेगा एक घंटे में घंटे वाली सुई कितना डिग्री घूमती है, जवाब आएगा 30 डिग्री। लेकिन कहेगा एक मिनट में घंटे वाली सुई कितना घूमती है, जवाब आएगा आधा डिग्री। दोनों निकाल दोगे, दोनों बता दोगे, हाँ या ना? दिमाग में आ रहा है कि नहीं आ रहा है ये बताओ मेरे को जल्दी से। सुबह सुबह दिमाग बिल्कुल खाली होना चाहिए, इधर उधर की बात होनी नहीं चाहिए दिमाग में, सब दिमाग में जाना चाहिए सीधे, और ऐसा जाना चाहिए कि निकले ना जिंदगी भर। समझ में आ रहा है? क्लियर है यहां तक? जल्दी, कोई दिक्कत कोई परेशानी? मैंने दो सुइयों पर बात करी है। पहले हमने डिस्कस किया था किसको, पहले हमने बात की थी मिनट वाली सुई के ऊपर, हमने वहां से वैल्यू निकाली एक मिनट में 6 डिग्री घूमती है। फिर वैसे ही हमने बात करी किसके ऊपर, वैसे ही हमने बात करी सर घंटे वाली सुई के ऊपर। घंटे वाली सुई हमने निकाला एक घंटे में 30 डिग्री और एक मिनट में आधा डिग्री घूमती है। ये अभी तक हमने चीजों को निकाला है। अब हम इनका रिलेशन फाइंड करेंगे, संबंध निकालेंगे इनके बीच के, ठीक है। एक चीज बताओ मेरे को, अगर एक घंटे में तीस डिग्री घूम रही घंटे वाली सुई, ठीक है, अगर एक घंटे में तीस डिग्री घूम रही घंटे वाली सुई, मैं तुमसे ये कहूं यार कि चार घंटे में घंटे वाली सुई कितना डिग्री घूमेगी, कितना जवाब आएगा तुम्हारा, जल्दी बताओ। चार घंटे में घंटे वाली सुई कितना डिग्री घूमेगी, क्या जवाब होगा तुम्हारा? चार घंटे के अंदर घंटे वाली सुई को रोटेट करना है, कितना डिग्री आएगा? बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, गजब, है ना। अगर कहोगे गुरुजी एक घंटे में तीस डिग्री, कैसी बात कर देते हो आप, एक घंटे में तीस डिग्री हमको पता है, हैं? तो गुरुजी अगर दो घंटे की बात कर रहे हो तो कहोगे आप दो से गुणा कर दो, तीस की गुणा दो से कर दो गुरुजी, कितना टाइम लगेगा? बोले साठ डिग्री आ गया। गुरुजी आप कह रहे हो चार घंटे, तो बोले चार से गुणा कर दो, तीस की गुणा चार से कर दो, एक सौ बीस डिग्री आ जाएगा। तो ये समझ में आ रहा है, जितने घंटे देगा उसी से तीस की गुणा करते हैं। बोलो हाँ या ना, जल्दी से बताओ, जितने घंटे देगा उससे तीस की गुणा कर देंगे, जवाब आ जाएगा। आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? मान लो किसी ने कहा आठ घंटे में बताओ, मैं कहूंगा भैया तीस की गुणा आठ से कर दो, तीस की गुणा आठ से कर दो, आठ घंटे की वैल्यू आ जाएगी। बोला बारह घंटे में बताओ, मैंने कहा बारह घंटे में तीस की गुणा बारह से कर दो, जब हमको एक घंटे की वैल्यू पता है तो हम कितने भी घंटों की वैल्यू निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है हमको। अगर हमको एक घंटे की वैल्यू पता है तो हम कितने भी घंटे की वैल्यू आराम से फाइंड कर सकते हैं, हमको कुछ अलग से करने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ हमको एक घंटे की वैल्यू पता होनी चाहिए। अगर एक घंटे में तीस है तो बस जितने घंटे में पूछेगा उससे गुणा, आधा घंटे में पूछेगा तो आधे से गुणा, तीन घंटे में पूछेगा तीन से गुणा, साढ़े तीन घंटे में पूछेगा साढ़े तीन से गुणा, पांच घंटे में पूछेगा पांच से गुणा, बारह घंटे में पूछेगा तो बारह से गुणा। समझ में आ रहा है? ठीक है, मैं तुमको ना रटाऊंगा नहीं। तुम लोगों ने बहुत वो फॉर्मूला सुना है, कितने लोगों ने सुना है सच बताना ईमानदारी से, कि थीटा बराबर ग्यारह बटा दो माइनस तीस गुणा घंटे, सुना है ना? मैं तुमको आज ये बताऊंगा वो फॉर्मूला बनता कहां से, जो शायद तुमने किसी किताब में भी नहीं पढ़ा होगा, किसी यूट्यूब चैनल पर नहीं पढ़ा होगा, सबने सिर्फ तुमको रटवाया होगा कि लिख लो थीटा बराबर ग्यारह बटा दो गुणा मिनट माइनस तीस गुणा घंटे। इस क्लास के अंदर आए तो जो मैंने तुमसे प्रॉमिस किया था कि तुमको इतनी सी चीज रटनी नहीं पड़ेगी, तुमको समझ में आएगा कि वो फॉर्मूला बना कहां से। आज तुमको उसका रीजन समझ में आएगा कि ये फॉर्मूला कैसे आता है, क्यों ऐसा करते हैं, क्यों तीस से गुणा कर रहे हैं, क्यों ग्यारह बटा दो ले रहे हैं, उसके पीछे की वजह क्या है, वो सब समझोगे। ठीक है, तो ये क्लास तुम्हारी, मैं सच बता रहा हूं, इस पूरे अब तक जितनी क्लास ली होंगी कहीं ना कहीं बेस्ट क्लास होने वाली है दोस्त, बस दिल से ले लेना एक बार। चलो, याद नहीं हुआ कोई दिक्कत नहीं है, याद मत करो। अब तक हमने दोनों सुइयों को निकाल लिया, मिनट वाली सुई और घंटे वाली सुई में कोई कंफ्यूजन किसी को जल्दी से बताओ, किसी प्रकार का कोई कंफ्यूजन, हाँ या ना, जल्दी जल्दी। मिनट वाली सुई अपना रोटेशन फाइंड कर लिया, घंटे वाली सुई अपना रोटेशन फाइंड कर लिया, कोई आपस में इनमें कोई दिक्कत, कोई किल्लत, कोई समस्या, कोई परेशानी नहीं है। अब आगे समझते हैं, इनसे आगे बढ़ते हैं। अब हम फॉर्मूले की तरफ चलेंगे, हम चीजों को समझेंगे। आप लोगों ने गणित में एक चीज पढ़ी होगी, क्या रिलेटिव स्पीड पढ़ी है कि नहीं, जल्दी बताओ। गणित के अंदर एक चीज पढ़ी होगी रिलेटिव स्पीड, ग्यारहवीं बारहवीं क्लास में, दसवीं क्लास में भी देखी होगी। उसके बाद अगर तुम में से कोई आ, अभी ग्रेजुएशन में होगी उनने भी देखी होगी, या तुमने अभी गणित अपनी कंपटीशन की गणित पढ़ते होगे तो उसमें भी पढ़ी होगी, है ना। वो वाले चैप्टर पढ़ा है कोई ना? जो कह रहा है उनने गणित ढंग से नहीं पढ़ी, वरना ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि ना पढ़ी हो। तुम कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और तुमने ना पढ़ी हो, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। एक चैप्टर आता है, तुमने देखा होगा बोट एंड स्ट्रीम, जिसमें दो नाव जाती हैं, नाव या तो विपरीत दिशा में आ रही होती है, सेम दिशा में जा रही होती है। एक ट्रेन वाला पड़ा होगा, ट्रेन वाला, जिसमें दो ट्रेनें होती हैं, या तो सेम दिशा में जा रही होती हैं ट्रेनें, अपोजिट दिशा में आती हैं। और कैसे कह रहे हो कि नहीं पढ़ा हमने, है ये गणित में है। अगर ये गणित पढ़ रहे हो तुम जीडी के लिए और ये चैप्टर नहीं पढ़ रहे हो तो कैसे काम कर चलेगा भाई, ये सबने पढ़ा होगा, ठीक है। तो ये जो होता है, आपने बोट में देखा होगा उसमें सापेक्ष गति लगती है, आपने ट्रेन में देखा होगा उसमें सापेक्ष गति लगती है, याद है ना। तो ये सब कुछ गणित में है। तो होता क्या है उसमें एक चीज समझो, जब हम रिलेटिव स्पीड की बात करते हैं, जब हम सापेक्ष गति की बात करते हैं, तो मुझे बस इतना बता दो मेरे दोस्त कि दोनों ट्रेनें या दोनों नाव जब सेम दिशा में जाती हैं तो स्पीड प्लस होती है कि माइनस होती है, जल्दी से बताओ, जल्दी जल्दी। अगर हम बात करें वो दो ट्रेन या दो नाव एक ही दिशा में जा रही होती हैं तो स्पीड प्लस करते हैं कि माइनस करते हैं, गति को जोड़ते हैं कि घटाते हैं, जल्दी बताओ, जोड़ते हैं कि घटाते हैं। जब सेम दिशा में जाती हैं तो हमेशा याद रखना स्पीड को क्या करते हैं, माइनस करते हैं।
समझ में आ रहा है? जोड़ते कब हैं? जब विपरीत दिशा में आती है, क्योंकि ये इधर आ रहा है, ये इधर आ रहा है, तो कितनी जल्दी ये दोनों मिलेंगे भैया, जितनी इसकी स्पीड जितनी इसकी स्पीड, दोनों को जोड़ दो तो जोड़ के मिलते हैं, ठीक है। जब विपरीत दिशा में आते हैं तो स्पीड को जोड़ते हैं, जब सेम दिशा में जाते हैं तो स्पीड को घटाते हैं। याद रहेगा? जल्दी बोलो हाँ या ना, याद रहेगा। वैसे ये एग्जाम में नहीं पूछेगा, लेकिन तुम्हारी नॉलेज के लिए समझा रहा हूं दोस्त। मैंने बोला ना कि ऐसे समझना जैसा जिंदगी में ना भूल पाओ, इसलिए बता रहा हूं। विपरीत दिशा में जाएंगे तो जोड़ देंगे, सेम दिशा में जाएंगे तो घटा देंगे, बात खत्म। हमेशा पता होगा विपरीत वाले तो जुड़ते हैं ना, कहते हैं ना एक प्लस एक माइनस जुड़ता है हमेशा, और दोनों प्लस होते हैं तो घटते हैं हमेशा, है ना, कि सेम गुण वाले लोग नहीं मिल की बात नहीं बनती आपस में, हमेशा निगेटिव जो होते हैं वो आपस में अट्रैक्ट करते हैं एक दूसरे को, ठीक है, तो वही होता है। चलो अब समझो। अच्छा ये बताओ, घड़ी की अगर मैं सुइयों की बात करूं, ये तो हो गई रिलेटिव स्पीड की बात। अगर मैं इस पे घड़ी की सुइयों की बात करूं तो ये वाली सुई ऐसे घूम रही, बोले हाँ गुरुजी घूम रही, और ये वाली सुई भी ऐसे ही घूम रही, बोलो हाँ या ना। तो पहले ये बताओ ये दोनों सुइयां सेम दिशा में जा रही कि अलग अलग दिशा में जा रही, जल्दी से बताओ। ये दोनों सुइयां जो हैं वो एक ही दिशा में जा रही हैं या अलग अलग दिशा में जा रही हैं? दोस्त जल्दी से जवाब दो, हाँ या ना। ये दोनों सुइयां जो हैं वो एक ही दिशा में जा रही कि अलग अलग दिशा में जा रही हैं? एक ही दिशा में जा रही हैं, सेम डायरेक्शन में जा रही हैं। अगर एक ही दिशा में जा रही कि ये भी इधर आ रहा है, ये भी इधर आ रहा है, तो इन दोनों की स्पीड प्लस होगी कि माइनस होगी, जल्दी से बताओ। इन दोनों की रिलेटिव स्पीड प्लस होगी कि माइनस होगी, गति इनकी घटेगी कि जुड़ेगी, जल्दी बताओ। प्लस होने वाली है इनकी रिलेटिव स्पीड की माइनस? माइनस होने वाली है। बहुत बढ़िया। अब हम इसमें मिनट का रिलेशन फाइंड करते हैं। मिनट का रिलेशन कैसे फाइंड करेंगे सर? देखो एक मिनट, एक चीज बताओ, एक मिनट के अंदर ये मिनट वाली सुई हिलती होगी ना थोड़ा बहुत, और एक मिनट में घंटे वाली सुई भी थोड़ा बहुत हिलती होगी, हाँ या ना, जल्दी से बताओ। एक मिनट के अंदर मिनट वाली भी सुई कुछ ना कुछ हिलती होगी, बढ़ती तो होगी आगे, और एक मिनट के अंदर घंटे वाली सुई भी थोड़ा बहुत हिलती होगी। ऐसा तो होता नहीं होगा कि ये घंटे वाली सुई बैठी है आराम से चिल कर रही है, यहाँ पे चाय वाय पी रही है, कॉफ़ी और बिस्किट विस्किट खा रही है, जैसे एक घंटा पूरा हुआ बोली अरे अरे एक घंटा हो गया तो दौड़ के जाके ग्यारह पे खड़ी हो गई। ऐसा थोड़ी ना होता है। हर एक मिनट पे, हर एक सेकंड पे थोड़ा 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 वो माइनर सा डिफरेंस आता रहता है, थोड़ा थोड़ा हिलती रहती है, और हिलते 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 ग्यारह पे पहुंचती है एक घंटे बाद। समझ रहे हो ना? जैसे अभी हमने निकाला भी था, हमने क्या निकाला था, हमने अभी गुरुजी निकाला तो था, हमने यहां पे निकाला था कि एक मिनट के अंदर अगर हम बात करें एक मिनट में घंटे वाली सुई आधा डिग्री हिलती है, निकाला था ना, जल्दी बताओ, याद है नहीं है? एक मिनट के अंदर घंटे वाली सुई जो होती है वो कितना हिलती है? आधा डिग्री हिलती है, एक मिनट में आधा डिग्री। और वही हमने निकाला था सर मिनट वाली सुई का भी कि एक मिनट के अंदर मिनट वाली सुई छह डिग्री हिलती है, एक मिनट के अंदर मिनट वाली सुई छह डिग्री हिलती है। तो अगर मैं इन दोनों के बीच के कोण की बात करूं तो क्या निकल के आएगा, इन दोनों की स्पीड की बात करूं तो क्या निकल के आएगा? निकल के ये आएगा मेरे दोस्त की जो आपकी मिनट वाली सुई है, मिनट वाली सुई वो एक मिनट में छह डिग्री आगे गई, बोलो हाँ या ना, गई ना, वो छह डिग्री आगे गई। जो आपकी घंटे वाली सुई है वो एक मिनट में आधा डिग्री आगे गई। दोनों की स्पीड क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, माइनस कर देंगे ना। और ये रिलेशन किसमें, मिनट में आ रहा है, तो कितना आएगा यहां से, यहां से इसका एलसीएम लोगे तो दो आ जाएगा, छह दूनी बारह, बारह माइनस एक, तो यहां से वैल्यू निकल के आएगी आपकी कितनी, ग्यारह बटा दो। बोलो जल्दी से हाँ या ना, निकल के आ गई। ये आया समझ में? ये रिलेटिव स्पीड से समझ में आता है। ये जो तुमने देखा होगा ना ग्यारह बट्टा दो गुणा मिनट, वो कहां से जनरेट होता है? वो यहां से जनरेट होता है, इस रिलेटिव स्पीड से जनरेट होता है। समझ में आ रहा है? ग्यारह बटा दो गुणा मिनट कहां से जनरेट हुआ? इस रिलेटिव स्पीड से जनरेट होता है, ग्यारह बटा दो गुणा मिनट। आ गया समझ में? ये एक मिनट की वैल्यू निकाली थी क्योंकि एक मिनट में छह डिग्री, एक मिनट में आधा डिग्री, तो ये एक मिनट की वैल्यू है। सेम कोई कहे भाई साहब दो मिनट में, तो कहियो ग्यारह बटा दो गुणा दो। कोई कहे तीन मिनट में, कहो ग्यारह बटा दो गुणा तीन। कोई कहे बीस मिनट में, तो ग्यारह बटा दो गुणा बीस। बस खत्म पिक्चर। आ रहा है समझ में? जल्दी बताओ ये ग्यारह बटा दो गुणा मिनट कहां से आता है जो तुम रट्टा लगा लिए फॉर्मूले के अंदर? वो यहां से निकल के आया इस रिलेटिव स्पीड के कॉन्सेप्ट से कि मिनट वाली सुई छह डिग्री चलती है, घंटे वाली सुई आधा डिग्री चलती है। अब रिलेटिव स्पीड दोनों सुइयां एक ही दिशा में जा रही हैं तो घटा दोगे स्पीड, जब घटाई स्पीड तो ये निकल के आ गया, यहां से निकल के आया हमको ग्यारह बटा दो गुणा मिनट आ गया। चलो अब इसके आगे हम घंटे पे बात कर लें। अब हमको पता है फॉर्मूला जब जनरेट करना है सर, हमको हमको अगर इनके बीच का कोण ज्ञात करना है, हमको क्या करना है, हमने दोनों सुइयों के बीच का मान लो कोण ज्ञात, मैंने कहा मेरे को सर इसका कोण ज्ञात करना है, मुझे बस ये सिखाओ कोण कैसे निकालेंगे, क्योंकि हमसे वो टाइम देकर कोण पूछ लेता है, तो कैसे निकालेंगे। तो मैंने कहा देखो कोण को बोलते हैं थीटा, कोण को बोलते हैं दोस्त थीटा, ठीक है। थीटा का मतलब क्या होता है? थीटा का मतलब होता है कोण। अभी हमने मिनट के रेस्पेक्ट में देखा कि हर एक मिनट में कितना बड़ा डिफरेंस आता है। अभी हमने निकाला कितना डिफरेंस आया था दोस्त, ग्यारह बटा दो गुणा मिनट, बताओ जल्दी से, आया था ना ग्यारह बटा दो गुणा मिनट आया था अभी, ये समझ में आ रहा था ना। थीटा बराबर मैंने कहा ग्यारह बटा दो गुणा मिनट, ये हमने अभी रिलेशन निकाला था मिनट के रेस्पेक्ट में, यही निकल के आया था। बोले हाँ। अब अगर मिनट के रेस्पेक्ट में ये निकल के आया था कि ग्यारह बटा दो गुणा मिनट तो हमको आ चुका था, अब आगे अगर हमको निकालना तो कैसे निकालें सर, ये बताओ हमको, है ना। आ, थोड़ा सा समझना इसको। अगर मैं इस चीज को देखूं, मेरे को एक चीज बताना बस अपने आप से, मैंने अभी तुमसे पूछा कि अगर आप मिनट वाली सुई की बात कर रहे हो, जैसे जैसे मिनट वाली सुई अपनी आगे बढ़ रही है वैसे वैसे घंटे वाली सुई भी आगे बढ़ रही है, और घंटे वाली सुई का ये तो हो गया मिनट का रेशियो कि एक मिनट में सुई इतना चलती है, लेकिन एक घंटे का भी तो कोई रेशियो होगा, एक घंटे का। तो एक घंटे का हमने भी रेशियो निकाला था, एक घंटे में घंटे वाली सुई कितना चलती है जल्दी बताओ जल्दी से, एक घंटे में घंटे वाली सुई कितना चलती है दोस्त, अभी आप लोगों ने निकाला था खुद ही, एक घंटे के अंदर घंटे वाली सुई कितना चलती है, तीस डिग्री, याद है ना? एक घंटे में घंटे वाली सुई कितना चलती थी? तीस डिग्री चलती थी सर, हम सबको पता है तीस डिग्री चलती है। तो जब हम टोटल निकालते हैं तो ये बनता है आपका तीस गुणा घंटे। अभी देखो इसकी भी वैल्यू तुमको अगर नहीं समझ में आ रही है तो तुमने अभी निकाली थी, तुम बस भूल गए होगे। यहाँ पे ये अभी बताया था हम तुमको, ये एक घंटे में तीस डिग्री, तो हमने बोला था ना एक घंटे में तीस है तो दो घंटे में तीस गुणा दो, चार घंटे में तीस गुणा चार, आठ घंटे में तीस गुणा आठ, मतलब हो क्या रहा है तीस गुणा घंटे ही तो हो रहा है। बोलो हाँ या ना, तीस गुणा घंटे ही तो हो रहा ही है, और क्या हो रहा है भाई? जितनी घंटे में पूछ रहा है वो एक घंटे में पूछ रहा है तो तीस गुणा एक, दो घंटे में पूछ रहा है तीस गुणा दो, चार घंटे में कह रहा है तीस गुणा चार, आठ घंटे में कह रहा है तीस गुणा आठ, मतलब हो क्या रहा है तीस गुणा घंटे, जितने घंटे दे रखे हैं। तो जब मैं दोनों के बीच का कोण निकालूंगा, एक चीज समझो, जब मैं दोनों के बीच का दोस्त कोण निकालूंगा तो मिनट वाली सुई जितना चलेगी, फिर हम घंटे वाली सुई का भी मूवमेंट लेंगे। देखो कुछ कुछ थोड़ा सा ये आगे बढ़ गई तो थोड़ा सा ये भी आगे बढ़ गई, तभी तो कोण निकल के आएगा। तो जो ये आगे बढ़ी वो किस, किस हिसाब से आगे बढ़ती है? वो बढ़ती है तीस गुणा घंटे के हिसाब से। फिर करोगे क्या, जैसे ये वाली सुई आगे बढ़ी, बोले हाँ, फिर ये वाली सुई आगे बढ़ी, बोले हाँ, तो अगर मुझे इनका कोण चाहिए तो क्या करोगे, माइनस ही तो करोगे, जितना ये आगे आ गई जितना ये आगे आ गई माइनस कर तो बचा हुआ कोण हो जाएगा। तो मतलब जो आपकी भाई रिलेटिव स्पीड वाला कॉन्सेप्ट कि दोनों सुइयां एक ही दिशा में जा रही हैं, घंटे वाली सुई भी मिनट वाली सुई भी, जब एक ही दिशा में जा रही है तो स्पीड क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। ये बन के आता है आपका फॉर्मूला, ठीक है, ये बन के आता है आपका फॉर्मूला। क्लियर है? जल्दी बताओ फॉर्मूले का जनरेशन कहां से हुआ? तीस गुणा ग्यारह बटा दो गुणा मिनट और माइनस तीस गुणा घंटे। मैं एक बार कंप्लीट रिपीट कर दूंगा, परेशान मत होना। मैं कंप्लीट एक बार क्या कर दूंगा, रिपीट कर दूंगा, परेशान मत होना, क्योंकि कई लोग मुझे पता है अब बाद में जुड़े, अब उनके होश उड़ गए होंगे कि क्या चल रहा है। जो शुरू से जुड़े हुए हैं उनको सबको हाँ आ रहा होगा, उन सबका हाँ आएगा, मुझे पता है। ठीक है, चलो आराम से देख लो, मैं एक बार पूरा जल्दी से रिपीट कर रहा हूँ, बहुत जल्दी जल्दी। हुआ क्या, सबसे पहले ये हमने रिलेशन निकाला मिनट वाली सुई का। हमको पता है कि मिनट वाली सुई का एक साइकिल तीन सौ साठ डिग्री का होता है, तो वो एक घंटे में एक साइकिल पूरा करती है। मिनट वाली सुई का एक चक्कर एक घंटे में पूरा हो जाता है। अगर वो अभी बारह पे है तो लौट के एक घंटे के बाद बारह पे आ जाएगी। तो मिनट वाली सुई एक घंटे में तीन सौ साठ डिग्री चलती है। एक घंटे में साठ मिनट होते हैं, साठ मिनट में तीन सौ साठ डिग्री, तो एक मिनट में कितना आएगा, तीन सौ साठ बटे साठ, मतलब एक मिनट में छह डिग्री। ये मिनट वाली सुई का रोटेशन था एक मिनट में छह डिग्री का। फिर हमने घंटे वाली सुई का निकाला, घंटे वाली सुई का सेम निकाला। घंटे वाली सुई का एक साइकिल तीन सौ साठ डिग्री का होता है। एक साइकिल कब तक पूरा करती है, बारह घंटे में। अगर सुबह के दस बजे दस पे तो लौट के रात के दस बजे दस पे पहुंचेगी, मतलब बारह घंटे का समय लेती है वो तीन सौ साठ डिग्री चलने में। तो बारह घंटे में तीन सौ साठ, एक घंटे में कितना, तीन सौ साठ बटे बारह, तो यहां से एक घंटे की वैल्यू आ गई तीस डिग्री। एक घंटे में तीस डिग्री घूमती है, लेकिन जब इसको मिनट में कन्वर्ट करते हैं तो एक घंटे में साठ मिनट होते हैं, साठ मिनट में तीस डिग्री, तो एक मिनट में तीस बटा साठ मतलब आधा डिग्री। मिनट में आधा डिग्री, घंटे में तीस डिग्री, दोनों बातें अलग अलग है। एक घंटे में तीस डिग्री, एक मिनट में आधा डिग्री, ठीक है, ये निकाल ली वैल्यू। फिर इनका रिलेटिव स्पीड, इनकी सापेक्ष गति, रिलेटिव स्पीड बोलते हैं सापेक्ष गति, हिंदी में अगर किसी ने पढ़ा हो सापेक्ष गति, तो इनकी हमने सापेक्ष गति निकाली। तो यहां से जब सापेक्ष गति निकाली तो दोनों सुइयां सेम दिशा में जाती हैं, दोनों सुइयां कहां जाती हैं, एक ही डायरेक्शन में जाती हैं, एक ही दिशा में जाती है, तो दोनों की स्पीड को माइनस कर देंगे, 6 डिग्री और आधा डिग्री, एक 6 डिग्री चलती है, एक आधा डिग्री चलती है, दोनों की गति को माइनस किया तो निकल के आ गया ग्यारह बटा दो। दोनों मिनट में है, ये भी मिनट में और ये भी मिनट में, तो ये ग्यारह बटा दो इंटू मिनट आ गया यहां से निकल के, ठीक है। और तीस गुणा घंटे हमको पहले से पता था, तो जब हम टोटल कोण निकालते हैं तो ये मिनट का रेशियो होता है, ये घंटे का रेशियो होता है, इनका अंतर ले लेते हैं, वो हमारा कोण के बराबर होता है। क्लियर है भाई? जल्दी से बताओ, क्लियर हो गया? जल्दी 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 मेरे लाल, ठीक है। तो ये अभी तक की कहानी थी, अगर समझ में आई हो तो थोड़ा बहुत लाइक वाइक कर सकते हो अपने आप से। देखो मैं ज़्यादा कहूंगा नहीं, अगर आज मैं अपना बस सिर्फ दिल से पढ़ा रहा हूं तुमको, तो अगर तुमको अच्छा लगे तुम लाइक करना, ना लगे तो जो तुम्हारा मन करे वो कर देना, ठीक है। चलो अब यहां तक की कहानी समझने के बाद थोड़ा सा और समझते हैं कुछ, उसके बाद बात करेंगे बाकी चीजों के ऊपर, ठीक है। मैं चाह रहा हूं कि एक बार मैं इतना तुमको समझा दूं ताकि फिर बाद में जब क्वेश्चन कराऊं तो मुझे कुछ ना बोलना पड़े, सिर्फ तुम्हारे आंसर हवा की तरह आए कि सर हो गया हो गया हो गया हो गया, फिर मेरा रोल खत्म हो जाए, है ना। तो मैं बस शुरू में टाइम दे दूं तुमको। देखो होगा क्या आगे, अगर मैं बात करता हूं इसी चीज के ऊपर, मैंने कहा एक एग्जांपल लेते हैं। सर आपने फॉर्मूला तो बता दिया, आपने फॉर्मूला तो बता दिया कि थीटा बराबर ग्यारह बटा दो होता है, आपने बता दिया कि थीटा बराबर निकाल लो ग्यारह बटा दो गुणा मिनट माइनस तीस गुणा घंटे, ठीक है, ये बात तो अच्छी लग गई। लेकिन अब हमको ये बताओ यूज कैसे करेंगे इसको, है ना, इसको उपयोग में कैसे लाएंगे, तो उस पर बात करते हैं दोस्त। देखो होता क्या है, एक चीज समझना है यहां से, बहुत आराम से एक चीज को समझने की कोशिश करना जो मैं तुमको बताने वाला हूं, ठीक है। मान लो आ, मैं एक टाइम लेता हूं, मैंने कहा चार बज के चालीस मिनट का वक्त है, मैंने कहा चार बज के चालीस मिनट का वक्त है, ठीक है, चार चालीस का वक्त है। और इस चार चालीस के वक्त पर आपसे कोई कहता है कोण बताओ भाई साहब, आपसे कोई क्या कह रहा है, कह रहा है भाई साहब कोण बताओ चार चालीस के वक्त पर कितना बनेगा। तो मैंने कहा एक चीज समझो दोस्त कि थीटा बराबर ग्यारह बटा दो गुणा मिनट, मिनट बोले तो चालीस मिनट, बोले ठीक है गुरुजी चालीस मिनट हो गए, माइनस तीस गुणा घंटे, घंटे बोले तो चार, बोले चार घंटे हो गए, ठीक है, ये वैल्यू पुट करती, समझ में आ रहा है। चालीस क्यों रखा, मिनट चालीस है ना, चालीस मिनट थे तो मिनट की जगह पे चालीस रख दिया, घंटे कितने थे चार थे तो चार रख दिया। इसको जब मैंने सॉल्व किया तो मुझे क्या मिला, बोले बीस गुणा ग्यारह मतलब दो सौ बीस माइनस एक सौ बीस, इसको प्राप्त सॉल्व करने पे प्राप्त होता है सौ डिग्री। ये आ रहा है सबका, जल्दी से बताओ, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है किसी को यहां तक, फिर आगे कुछ बताना है तुमको, जल्दी बताओ। ये सौ डिग्री में कोई दिक्कत, कोई किल्लत, कोई समस्या, कोई परेशानी किसी को? पलटन हंड्रेड डिग्री सबका आ गया है, जल्दी, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है किसी को, ठीक है, सौ डिग्री तक ठीक। अब समझो सौ डिग्री के आगे की पिक्चर क्या कहती है। बोले सौ डिग्री तो गुरुजी आ गया, लेकिन अब कुछ और समझाओ। एक चीज बताओ मुझे, जैसे मैंने बोला यार, मैंने कहा ना यहां पे दस बज के दस मिनट का टाइम हो रहा है, बोले हाँ हो रहा है, है ना, दस बज के दस मिनट का टाइम हो रहा है, इस पे भी कोई ना कोई कोण बन रहा होगा, बन रहा होगा। लेकिन मैंने यार एक चीज नोटिस किया, मैंने कहा भाई एक कोण तो ये बन रहा है, बन रहा है ना, अगर एक कोण ये बन रहा है दोस्त तो मुझे इतना बताओ एक कोण ये भी तो बन रहा है, हाँ या ना? मतलब टाइम तो एक ही है दस बज के दस मिनट का, लेकिन कोण दो बन रहे हैं। बन रहे कि नहीं बन रहे? जल्दी से बताओ। सेम टाइम पर दो कोण बन रहे कि नहीं बन रहे? एक ये लाल रंग से जो मैंने दिखाया, एक ये नीले रंग से जो मैंने दिखाया। टाइम तो एक ही है लेकिन कोण तो दो बन रहे हैं। बन रहे कि नहीं बन रहे? जल्दी से बताओ। वक्त वही है दस बज के दस मिनट का, एक कोण ऊपर वाला जिसको मैंने रेड कलर से दिखाया, एक कोण नीचे वाला जिसको मैंने ब्लू कलर से दिखाया। अब सेम टाइम पर दो कोण बनते हैं, है ना। अब अगर दो कोण बनते हैं तो इनको समझते हैं कैसे होता है। जो ये ऊपर वाला कोण है इसको कह रहे हैं हम इंटरनल एंगल। कौन सा? आई ए, इंटरनल एंगल। हिंदी में बोले तो आंतरिक कोण, याद रहेगा। अंदर वाला कोण मतलब आंतरिक कोण और बाहर वाला कोण मतलब बाह्य कोण। बाहर वाला कोण मतलब बाह्य कोण, एक्सटर्नल एंगल। ये होता है इंटरनल एंगल, आंतरिक कोण, ये होता है एक्सटर्नल एंगल, बाह्य कोण। अब मुझे एक चीज यहां पे जो सबसे इंटरेस्टिंग तुमको सिखानी है और तुमको जो मुझे बतानी है वो क्या है वो समझो। मैंने कहा अगर मैं आई ए इंटरनल एंगल आंतरिक कोण और ई ए एक्सटर्नल एंगल बाह्य कोण, समझना मेरी बात को, इन दोनों को जोड़ दूं, मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूं कि अगर मैं ये आंतरिक कोण यानी कि आई ए और मैं ये बाह्य कोण मतलब ई ए, इन दोनों को जोड़ दूं तो कितने डिग्री का कोण बनेगा जल्दी बताओ। मैंने दोनों कोण जोड़ दिए, मैंने आंतरिक कोण और बाह्य कोण दोनों के दोनों कोण जोड़ दिए तो कितने डिग्री का कोण बनेगा जल्दी बताओ मेरे लाल, कितना? जैसे ही मैंने दोनों कोणों को जोड़ा, जैसे ही मैंने इस लाल वाले एंगल को और इस नीले वाले एंगल को जोड़ा तो एक सर्कल कंप्लीट हुआ। बोलो हाँ या ना? एक गोला बना कि नहीं बना जल्दी से बताओ। इस रेड सर्कल को और ब्लू सर्कल को जैसे ही मैंने जोड़ा, इस नीले वाले कोण को और लाल वाले कोण को जैसे ही मैंने जोड़ा तो एक गोला बना, एक सर्कल बना। और अगर एक सर्कल बना तो एक सर्कल कितने डिग्री का होता है मेरे लाल? एक सर्कल हमेशा 360 डिग्री का होता है। बोलो हाँ या ना? एक सर्कल हमेशा 360 डिग्री का होता है। बोलो हाँ या ना? तो मतलब अगर हम आई ए यानी कि इंटरनल एंगल और ई ए यानी कि एक्सटर्नल एंगल दोनों को जोड़ दें तो हमको 360 डिग्री का कोण प्राप्त होगा। आ रहा है समझ में कि नहीं आ रहा है जल्दी से बताओ। मैं डायरेक्टली अगर तुमको लिखवाता तो एक बार को एक दो लोग कंफ्यूज हो जाते कि सर कैसे आया आई ए प्लस ई ए, लेकिन अब तुम समझ पा रहे हो कि कैसे आया 360 कैसे बना। एक एंगल अगर हम बात करते हैं, एक सर्कल बनता है और सर्कल बनता है, अगर गोला बनता है तो गोला हमेशा 360 डिग्री का होता है गुरुजी। तो ऊपर वाला और नीचे वाले को जोड़ के एक गोला ही तो बन रहा है, और जब जो गोला बन रहा है तो गोला 360 डिग्री का होगा, और अगर 360 होगा तो बिल्कुल ठीक है भाई, दोनों का योगफल हमेशा 360 डिग्री आता है। ये हमको समझ में आ गया। आ गया ना? ये जल्दी बताओ, ये वाली इक्वेशन समझ में आ गई, इसमें कोई कंफ्यूज तो नहीं है। अब आंतरिक कोण और बाह्य कोण का योगफल हमेशा 360 डिग्री होता है। जल्दी से, आंतरिक कोण और बाह्य कोण का योगफल हमेशा 360 डिग्री होता है, इसमें कोई कंफ्यूजन, कोई दिक्कत, कोई किल्लत, कोई समस्या, कोई परेशानी किसी को याद रहेगा ये, है ना?
चलो बहुत शानदार, अब समझो। लेकिन अब यहां पर पॉइंट आता है, गुरुजी मैं किसी वैल्यू को देख के कैसे पहचान लूं कि ये आंतरिक कोण है कि बाह्य कोण है? आपने तो यहां पे घड़ी बनाई और आपने कह दिया ये आंतरिक कोण है, क्यों नीचे वाले को क्यों नहीं कहा आंतरिक कोण, ऊपर वाले को ही क्यों बोला आंतरिक कोण, है ना? अगर मैं बात करूं तो आपने ऊपर वाले का नाम ही आंतरिक कोण क्यों रखा है? इस नीचे वाले कोण का नाम भी तो आंतरिक कोण रख सकते थे ना, ऊपर वाले का नाम बाह्य कोण रख सकते थे, ये रख सकते थे, क्यों नहीं रखा? और अगर आपने रख दिया, मान लिया, तो ये घड़ी देख के आपने रख दिया है ना कि ये अंदर है कि ये बाहर है। लेकिन अगर हम वैल्यू देखेंगे तो कैसे जाने, वो बताओ हमको। मैं को, किसी क्वेश्चन में वैल्यू देख के कैसे समझ जाऊं कि ये आंतरिक है कि ये बाह्य है? तो एक बात सुनो, याद रखना हमेशा, ये अब देखो मैं बता रहा हूं तुमको कैसे वैल्यू देख के पहचानोगे। एक इक्वेशन आती है, बोले क्या 180 डिग्री का एक कोण होता है, मानते हो ना, बीच का जो मिड वाला कोण होता है वो कितना होता है, 180 डिग्री। 180 डिग्री आपका मिड में होता है, 360 का आधा 180, मतलब आधा इधर आधा इधर। 180 क्या है, बीच का कोण है। अगर आपके किसी कोण की वैल्यू 180 से कम है या 180 के बराबर है तो वो आपका आंतरिक कोण कहलाएगा, और जैसे ही वो वैल्यू 180 से ज्यादा हो जाती है तो वो आपका बाह्य कोण कहलाएगा। और 180 पे दोनों बराबर होंगे, 180 पे दोनों बराबर होते हैं, याद रहेगा। अगर किसी कोण की वैल्यू 180 से कम है, फिर चाहे वो एक हो, चाहे वो 10 हो, फिर चाहे वो 179 हो, वो क्या कहलाएगा, आंतरिक कोण कहलाएगा। और जैसे ही उसकी वैल्यू 180 से ज्यादा हो जाएगी, फिर चाहे वो 181 क्यों ना हो जाए, वो क्या कहलाएगा, वो आपका बाह्य कोण कहलाएगा। पहचान लोगे? जल्दी बताओ वैल्यू देख के। अगर 180 से छोटा आ रहा है तो मतलब आंतरिक है, और 180 से बड़ा हो जा रहा है मतलब बाह्य कोण है, फिर चाहे वो 181 हो या फिर वो आपका 179, दोनों क्लियर है ना? जल्दी बताओ। तो अगर तुम पहचान लोगे तो मुझे ये बताओ, ये जो 100 डिग्री हमने निकाला है, ये 100 डिग्री हमारा कौन सा कोण है, आंतरिक कोण है कि बाह्य कोण है? जल्दी से बताओ। ये जो 100 डिग्री निकल के आया, ये 100 डिग्री क्या है, इंटरनल एंगल है कि एक्सटर्नल एंगल है? अपने आप से बताओ देख के, आपको क्या लगता है ये आंतरिक कोण है कि बाह्य कोण है दोस्त? ये 100 डिग्री जो तुमने निकाला, ये आंतरिक कोण बन रहा है कि बाह्य कोण बन रहा है? बहुत शानदार, इंटरनल एंगल है। क्यों? क्योंकि सर 180 से छोटा है, 100 तो 180 से कम होता है, और अगर 180 से कम है, मैं देखो यहां पे साफ साफ शब्दों में लिख भी देता हूं, 180 से छोटा इंटरनल एंगल, 180 से बड़ा एक्सटर्नल एंगल, 180 हुआ तो दोनों 180 पे वही इंटरनल वही एक्सटर्नल दोनों होगा। समझ में आ रहा है? मैंने यहां पे लिख दिया 180 से छोटा होगा आंतरिक कोण, 180 से बड़ा होगा बाह्य कोण, 180 हुआ तो दोनों वही है, फिर तो 180 इधर 180 उधर, कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, अब समझते हैं। बोले गुरुजी अगर ये 100 डिग्री हमारा इंटरनल एंगल आ गया, आंतरिक कोण आ गया, तो मुझे इस वक्त पर तुम एक्सटर्नल एंगल की वैल्यू निकाल के दो जल्दी से। चार बज के चालीस मिनट का एक्सटर्नल एंगल कितना होगा, बाह्य कोण कितना होगा मेरे लाल, जल्दी से बताओ। सब सब कर लेंगे रवि, क्या परेशान हो मेरे लाल, मैं खड़ा हूं ना, क्यों परेशान है, है ना, सब करेंगे, मत परेशान हो, किसी वैल्यू पे मत परेशान, दस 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 बीस सब करवाऊंगा, क्यों परेशान है मेरे लाल। अभी बस जो मैं समझा रहा हूं वो समझने की कोशिश कर, ठीक है, परेशान मत हो तू। अगर हम बात कर रहे हैं सर चार चालीस पे इंटरनल एंगल 100 डिग्री आया, हमने कहा तो, तो बोले बस 100 डिग्री अगर ये आ गया तो आई ए की वैल्यू 100 रख दो, ई ए ऐसी रहने दो और 360 बराबर में रख दो। अब क्या करोगे, बोले 100 घटा दो तो ई ए की वैल्यू आ गई 260। निकाल लोगे जल्दी से बताओ हमको। अब आपका एक्सटर्नल एंगल आ गया 260 डिग्री। अब मुझे ये बताओ ये सारी वैल्यूज निकल के आ जाएंगी मेरे लाल, हाँ या ना, जल्दी से भाई, हाँ या ना, सारी की सारी वैल्यूज निकल जाएंगी। कोई भी वैल्यू दे, कोई तुमसे पूछे एक घंटे में घंटे वाली सुई कितना घूमती है, तुरंत जवाब आना चाहिए। एक मिनट में मिनट वाली सुई कितना घूमती है, तुरंत जवाब आना चाहिए। एक घंटे में मिनट वाली सुई कितना घूमती है, तुरंत जवाब आना चाहिए। एक मिनट में घंटे वाली सुई कितना घूमती है, तुरंत जवाब आना चाहिए। अगर कोई कोण पूछ रहा है तुरंत जवाब आना चाहिए। उसमें भी कोई आंतरिक कोण पूछ रहा है तुरंत जवाब आना चाहिए। उसमें भी अगर कोई बाह्य कोण पूछ रहा है तुरंत जवाब आना चाहिए। आ जाएंगे सारे जवाब, कहीं कोई कंफ्यूजन किसी प्रकार का, जल्दी मेरे लाल, ठीक है, सारे जवाब आ जाएंगे। बहुत शानदार, गजब, जिंदाबाद। देखो जिसको नहीं आया समझ में एक बार देख लो, एक आध कमेंट मेरे को दिख रहा है, वैसे बहुत ज्यादा तो है नहीं, जिन्होंने सुना नहीं होगा दोस्त उनको ही नहीं आया होगा, बाकी ऐसा कुछ है नहीं क्योंकि गुणा भाग तो तुमको खुद करनी है। इस वैल्यू में वैल्यू को रखा ग्यारह बटा दो, ठीक है, मिनट मिनट की जगह पे चालीस मिनट थे चालीस रख दिया, माइनस तीस गुणा घंटे की जगह पे, घंटे की जगह पे चार घंटे थे चार रख दिया। इसको सॉल्व कर लिया, दो से काटा बीस, ग्यारह और बीस की गुणा दो सौ बीस होती है, तीस गुणा चार एक सौ बीस होता है, दो सौ बीस में से एक सौ बीस घटाओगे सौ डिग्री, थीटा आ गया सौ डिग्री। हमको पता है कि आंतरिक कोण और बाह्य कोण का योगफल तीन सौ साठ होता है, और अगर आंतरिक कोण सौ डिग्री है तो आंतरिक कोण की वैल्यू रख दी, बाह्य कोण निकाल लोगे, ठीक है। देखो आई ए प्लस ई ए दे रखा है तुमको तीन सौ साठ, अब इसमें से किसी भी एक की वैल्यू अगर तुमको पता है, ये पता है तो ये निकल आएगा, ये पता है तो ये निकल आएगा, तो जिसकी वैल्यू दे देगा तुम दूसरा वाला निकाल सकते हो घटा के तीन सौ साठ में से, बस वही किया है, कुछ और नहीं किया है। अब क्वेश्चन कर ले भाई, मेरा खेल अब खत्म हो रहा है, मेरे पास अब ज्यादा कुछ बताने को नहीं बचा है, मैंने लगभग तुमको कॉन्सेप्ट बताया, परेशान मत होना, कल भी इसकी प्रैक्टिस करवाऊंगा, परसों जरूरत पड़ेगी परसों भी कराऊंगा, चार दिन चलेगा, मैं कह रहा हूं चालीस दिन चलेगा, मैं पढ़ाऊंगा। अगर तुम पढ़ने आने को तैयार हो, अगर तुमको पढ़ना है तो मुझे बताना, मैं कॉन्सेप्ट पढ़ा रहा हूं, मैं कॉन्सेप्ट बहुत कम यूट्यूब पे इसलिए पढ़ाता हूं, पढ़ने वाले कम होते हैं, समझने वाले कम होते हैं, बच्चों को सिर्फ चाहिए कि क्वेश्चन आंसर जादू मंत्र होता रहे, कॉन्सेप्ट समझने में किसी को यकीन नहीं है, बहुत लिमिटेड बच्चा है जिसको कॉन्सेप्ट पढ़ने में मजा आता है। अगर तुमको कॉन्सेप्ट पढ़ने में मजा आ रहा है मैं तुमको सारे टॉपिक पढ़ा दूंगा, लेकिन अगर तुमको पढ़ना है तो ठीक है, नहीं पढ़ना है तो नहीं पढ़ा पाऊंगा। चलो अब चलते हैं आगे और लेकर चलते हैं कुछ। अच्छा ये बताओ, सच में ईमानदारी से बताना, कुछ नया मिला, कुछ ऐसा मिला जो वाकई में मैंने तुम्हें चैलेंज किया था, कुछ ऐसा मिला?
जो मैंने तुम्हें शुरुआत में बोला था कि कॉन्सेप्ट मैं तुमको सिखाऊंगा, रटाऊंगा नहीं, कुछ सीखे, समझ में आई चीजें, दिमाग में गई कि हाँ समझ में आ रहा था। मेन चीज था समझना, रटना नहीं था। रटा तो, तो मैं तुमको डायरेक्टली फॉर्मूला देता और आंसर निकाल लेते। क्वेश्चन कर भी तो रहते हम प्रैक्टिस सेट में, वो फॉर्मूला मैं लिखवा के आंसर निकाल देता, आंसर तुम निकाल लेते। तो मेन चीज है कॉन्सेप्ट समझना। मैंने वो कोशिश की है कि तुमको कॉन्सेप्ट समझ में आए, और अगर कॉन्सेप्ट समझ में आया तो अब क्वेश्चन सॉल्व करो, निकालो आराम से। कितना आएगा भाई जल्दी से, बिल्कुल मिलेगा, सब पे मिल जाएगा मेरे लाल, जिस पे भी चाहिए ये कोड लगा लेना वाई टू सेवन फोर, चाहे लक्ष्य बैच हो चाहे कोई सा बैच हो, वाई दो सौ चौहत्तर ये लगा लेना, ठीक है। चलो निकालो भाई कितना आ रहा है दोस्त आंसर। बहुत शानदार, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। काफी सारे से लोगों का आंसर आ चुका है मेरे पास, बात कर लेते हैं कितना बनेगा, है ना। देखो यहां पे कह रहा है बारह से लेकर छह बजे तक घंटे की सुई का कोण बताना है। अब मिनट का कोई रोल इसमें है कि नहीं, जल्दी बताओ। यहां पूछ रहा है बारह से लेकर छह बजे तक घंटे की सुई कितना डिग्री घूमेगी, क्या मिनट वाली सुई का कोई रोल है इसके अंदर? नहीं है। तो हमको मिनट वाली सुई की वैल्यूज का कुछ नहीं करना, हमको एक वैल्यू याद होनी चाहिए। बोले कौन सी? बोले गुरुजी आपने अभी बताया था कि एक घंटे में घंटे वाली सुई कितना घूमती है, एक घंटे में घंटे वाली सुई कितना घूमती है, तीस डिग्री। बोलो हाँ या ना। एक घंटे में घंटे वाली सुई घूमती है तीस डिग्री, और अगर एक घंटे में घंटे वाली सुई घूमती है तीस डिग्री तो बारह से लेकर छह बजे तक कितने घंटे होंगे जल्दी बताओ। छह घंटे होंगे, हाँ कि ना? छह घंटे होंगे। और अगर एक घंटे में तीस डिग्री है तो छह घंटे में कितना आएगा मेरे लाल, तीस गुणा छह, बोलो हाँ या ना। तीस गुणा छह यानी कि एक सौ अस्सी डिग्री हो जाएगा। आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। कोई दिक्कत, कोई किल्लत, कोई समस्या, कोई परेशानी किसी को? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर आएगा। फर्स्ट वाले सारे ठीक होंगे, बोलो जल्दी से हाँ कि ना दोस्त। ए वाले सारे के सारे बिल्कुल ठीक होंगे। One eighty is the right answer, है ना। एक सौ अस्सी बिल्कुल ठीक आंसर बनेगा। चर्चा कर लें अब दूसरे की तरफ। चलो बात करते हैं प्रश्न संख्या दो, इसका आंसर निकालो मेरे लाल जल्दी से। सेकंड का आंसर बताओ कितना आ रहा है जल्दी, अभी सब बता दूंगा। एसके मंडल मेरे लाल, तुम सारी चिंताएं मुझ पर छोड़ दो। इस चैप्टर में माइनस में आएगा तो क्या करेंगे, है ना। दस दस का कोण भी किसी ने पूछा था, परेशान मत होना दोस्त। बस अगर आज मेरी बात सही भी ना लग रही हो तुमको, मेरे को बस इतना टाइम दे दो कि मैं एक बार ये चैप्टर पूरा पढ़ा दूं, उसके बाद कोई समस्या रह जाए तो मुझसे कह देना, मैं सब बताऊंगा। माइनस में क्या करेंगे, प्लस में क्या करेंगे, क्यों आता है माइनस में, ये भी बताऊंगा। कोई नहीं बताएगा पूरे यूट्यूब पे तुमको, जाके देख लेना। कोई तुमको ये नहीं बताएगा कि क्यों आता है थीटा माइनस में, मैं बताऊंगा क्यों आता है थीटा माइनस में, ठीक है। मैं बताऊंगा कोण क्यों आता है माइनस में, जाके सर्च कर लेना वीडियो। लोग पता क्या कहते हैं, लोग कहते हैं मॉड लगा लो, मॉड है ना, वैल्यू माइनस में आती नहीं, मॉड की वैल्यू प्लस हो जाती है। मैं कह रहा हूं माइनस आएगी और मैं तुमको रीजन दूंगा माइनस आने का कि माइनस क्यों आई, उसका रीजन समझना, ठीक है। तो परेशान मत हो, सब मिलेगा मेरे लाल। हाँ हो सकता है आज ना बता पाऊं, कल बताऊं, तो कल तक का सब्र, आज का सीख के आज के नोट्स बना लेना, आज का सीख के एक कॉपी के अंदर आज के नोट्स बना लेना, कल इसी को कंटिन्यू करेंगे। और जितने रिकॉर्डेड पर देखो उनसे भी कह रहा हूं नोट्स बना लेना और कमेंट में अपनी राय जरूर देना कि ये क्लास कैसी लगी। दोस्त दिल से पढ़ाया तो राय चाहिए तुम्हारी, तुम्हारा हौसला चाहिए मुझे, ताकि मैं कल फिर आके वैसी एनर्जी से खड़ा हो पाऊं। अगर आज तुमने हौसला तोड़ दिया तो कल से फिर मैं टॉपिक नहीं बढ़ा पाऊंगा कभी जिंदगी में, याद रखना। चलो इस पर बात कर लेते हैं क्या होगा। बोले 10 से लेकर 6 बजे तक कितने घंटे होंगे? 8 घंटे। हमको पता है एक घंटे की वैल्यू 30, तो 8 घंटे की वैल्यू 30 गुणा 8 बोले 240, बात खत्म। 240 उत्तर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलो इसको निकालो जरा जल्दी से तीसरे को, फास्ट। तीसरे का आंसर बताओ दोस्त कितना आ रहा है, तीसरे का आंसर निकालिए भाई कितना आएगा दोस्त, तीसरे प्रश्न का उत्तर। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, शानदार यार। एक से आठ तक गुरुजी सात घंटे, सात घंटे तो सात गुणा तीस कर दो, सात गुणा तीस, बोले बात खत्म, दो सौ दस, पिक्चर खत्म। कितना आंसर आ रहा है? बोले दो सौ दस, ऑप्शन डी। बस बोले आगे चलें, बोले हाँ। बोले चौथे का आंसर निकालो जरा कितना आएगा। एक से लेकर साढ़े छह बजे तक निकालना है। अब साढ़े छह आ गया गुरुजी, साढ़े छह कैसे करें हैं? एक से लेकर साढ़े छह बजे तक घंटे की सुई कितने अंश का कोण बनाएगी, जल्दी से बताओ। साढ़े छह कर पाओगे क्या? एक से लेकर साढ़े छह दोस्त, ऑप्शन सी आ रहा है एक सौ पैंसठ डिग्री, कंफर्म। चलो बात कर लेते हैं एक से लेके साढ़े छह तक। देखो एक चीज बताओ हमको, अगर मैं बात करूं एक से लेके साढ़े छह तक कितना टाइम होगा, कितने घंटे होंगे, तो आप कहोगे साढ़े पांच घंटे, बोलो हाँ या ना। साढ़े पांच घंटे होंगे दोस्त, पांच घंटे तीस मिनट, बोलो हाँ या ना। पांच घंटे तीस मिनट। तो दो तरीके इसको करने के, या तो मैं इसको मिनट में कन्वर्ट करके कर लूं, मतलब मुझे पता है गुरुजी पांच घंटे में होते हैं छह पंजे साठ गुणा पांच मतलब प्लस तीस, ये टोटल मिनट कितने आ गए? बोले गुरुजी मिनट आ गए तीन सौ तीस। आ गए कि नहीं आ गए जल्दी बताओ। तीन सौ तीस मिनट, पांच घंटे तीस मिनट में टोटल मिनट कितने होंगे? बोले तीन सौ तीस मिनट। और हमको पता है सर एक मिनट में घंटे वाली सुई आधा डिग्री चलती है, अभी तो आपने बताया था एक मिनट के अंदर घंटे वाली सुई आधा डिग्री चलती है। अगर एक मिनट में आधा डिग्री चल रही है तो तीन सौ तीस मिनट में तीन सौ तीस गुणा आधा मतलब एक सौ पैंसठ डिग्री चलेगी। पहला तरीका तो ये होता है इसको निकालने का। दूसरा तरीका क्या हो सकता है, ये तो क्या मिनट में कन्वर्ट करके। दूसरा तरीका हम वैसे ही निकाल लें, हमको पता है भैया कि कितना तीस डिग्री चलती है कितनी देर में, एक घंटे में। तो पांच घंटे में कितनी चल गई? बोले पांच घंटे में चल जाएगी आपकी पांच गुणा तीस, पांच गुणा तीस बोले तो कितना? बोले पांच गुणा तीस बोले तो पांच घंटे में चल गई डेढ़ सौ डिग्री। पांच घंटे में कितना चल गई? डेढ़ सौ डिग्री। बोले अब अब बोले आधा घंटे की और वैल्यू चाहिए, आधे घंटे की वैल्यू और चाहिए। अगर एक घंटे में तीस डिग्री चल रही मेरे लाल, तो आधा घंटे में कितना चलेगी? आधा घंटे में तीस बटा दो मतलब पंद्रह डिग्री, बोलो हाँ या ना।
अगर कोई चीज एक घंटे में 30 डिग्री चल रही है, एक घंटे में 30 डिग्री चल रही है, तो आधा घंटे में कितना चलेगी? आधा चलेगी 30 का, 30 का आधा 15। तो मतलब अगर मैं बात करूं 5 घंटे में 150 है तो आधा घंटा और जोड़ना है इसके अंदर गुरुजी, आधा घंटा में 15 डिग्री और चल जाएगी, टोटल आ जाएगा आपका 5.5 घंटे में कितना? बोले 5.5 घंटे में आ जाएगा आपका 165 डिग्री। बोलो हाँ या ना? पाँच साढ़े पाँच घंटे में कितना आ जाएगा? 165। तो जो बेहतर लगे उससे निकालो, कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको कॉन्सेप्ट आ चुका है और कॉन्सेप्ट आ चुका है तो जैसे अच्छा लगे वैसे निकालो। क्या करना हमको ऐसे निकालना के हमको जो मन करेगा हम वैसे करेंगे, हमको सब आता है, है ना। तो मेन चीज वो है, अब तुमको रट्टा नहीं लगाना पड़ रहा है कि क्यों 30 से ही गुणा कर रहे हैं, हैं 30 ही से क्यों कर रहे हैं, 60 से क्यों नहीं कर रहे हैं, हैं कभी आप आधा क्यों कर दे रहे हो, आप कभी 30 क्यों कर दे रहे हो, सबके जवाब हैं तुम्हारे पास। तुमको पता है मैंने आधा क्यों लिया, तुमको पता है मैंने 30 क्यों लिया, तुम्हारे पास हर एक चीज का जवाब है। और जब हर एक चीज का जवाब होता है ना तो आदमी को समझना बहुत आसान होता है। समझ रहे हो मेरी बात को? जब आपको हर एक चीज का आपके पास जवाब होता है तो समझना बहुत आसान होता है। ठीक है, चलो आगे बात कर लेते हैं। बोले गुरुजी आगे क्वेश्चन पे चलते हैं। अच्छा ये निकालो, एक घड़ी 8 बजे का समय दर्शा रही है, घंटे की सुई 150 डिग्री घूम गई। अब आपको बताने की कितना टाइम होगा, जल्दी से निकालो दोस्त। एक घड़ी 8 बजे का समय दर्शा रही है और घंटे की जो सुई है वो कितना घूम गई? बोले घंटे की सुई 150 डिग्री घूम गई। तो आपको बताना है कि भैया कितने डिग्री का कोण, वो कितना समय हो रहा होगा। अब ये तो उल्टा दे दिया, अब क्या करें, ये तो पिक्चर ही बदल दी इस बार, क्या होगा मेरे लाल। ठीक है, बाकी यार देखो अगर किसी को मजा आ रहा है वीडियो में तो लाइक वाइक कर लो यार, तुम्हारा लाइक मेरे लिए मोटिवेशन है दोस्त। और कोई नया जुड़ा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, चाहे रिकॉर्डेड देख रहे हो सब्सक्राइब कर लेना। डेली सुबह 5 बजे क्लास होती है, जो लाइव आ सकते हो लाइव आओ, जो रिकॉर्डेड देखते हो रिकॉर्डेड देखो, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर अच्छा लगे तो लाइक वाइक कर लेना, है ना, और कमेंट करके बताना फिर कैसी लगी है। तुम्हारा कैलेंडर के लिए भी बहुत लोग परेशान है, मैं सारे चैप्टर पढ़ाऊंगा, परेशान मत हो, बस तुम मुझे उतना हौसला दे दो कि मैं चैप्टर पढ़ा पाऊँ। Uh, काफी सारे से आंसर सारे 1 बजे का टाइम। अब समझते हैं, जिनको नहीं आता परेशान मत होना, समझ लेना, परेशान मत होना, समझ लेना, बस मैं ये कह रहा हूँ। टाइम हो रहा है 8 बजे का, ठीक है, लिख दो, बात खत्म करो। अब यहां पे रोटेशन किसका दिया है? रोटेशन दिया है घंटे की सुई 150 डिग्री घूमी, घंटे की सुई 150 डिग्री घूमी है। चलो बात कर लेते हैं। अभी एक चीज बताओ, घंटे की जो सुई है वो एक घंटे में कितना घूमती है? तो बोले एक घंटे में घूमती है 30 डिग्री, एक घंटे में घूमती है 30 डिग्री। हमको ये देखना है कि कितने घंटे में वो 150 डिग्री घूमी होगी, यही तो देखना है। अगर एक घंटे में 30 डिग्री घूमती है और आपसे कोई कहे कितने घंटे में वो 150 डिग्री घूमी, तो देखो एक तो तरीका ये है कि मैं 5 से इधर गुणा करूं, 5 से इधर गुणा करूं, मुझे समझ में आ जाएगा 5 घंटे में 150 डिग्री घूमी। लेकिन मैं कह रहा हूं ऐसे मत करो, मैं तुमको एक तरीका बता रहा हूं जिससे तुम्हारे कोई भी वैल्यू आएगी, तुमको अभी तो 5 वाली थी तुमने निकाल लिया, मान लो कोई ऐसी वैल्यू आ जाए जिससे पूरा का पूरा नहीं कट रहा हो तो उसको कैसे करोगे? तो हमेशा एक काम करना, हर क्वेश्चन में तुमको पता है एक घंटे में 30 डिग्री है, 150 डिग्री निकालना है, तो बस 30 से 150 को भाग कर दो, तीस से डेढ़ सौ को भाग कर दो, भाग करो कितना आएगा, तीस पंजे डेढ़ सौ, बस खत्म। कितने घंटे में घूमेगी, पांच घंटे में, पांच घंटे में घूमेगी। आठ बजे का टाइम है, पांच घंटे और जोड़ दो, आठ में पांच जोड़ा तो तेरह, तेरह किसको बोलते हैं जल्दी बताओ, तेरह किसको बोलते हैं मेरे लाल, तेरह एक को बोलते हैं, हाँ कि ना, तेरह एक को बोलते हैं, एक को बोलते हैं तो आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा। थर्ड वाले सारे ठीक है, C is the right answer. Clear है? जल्दी मेरे लाल, कोई दिक्कत, कोई किल्लत, कोई समस्या, कोई परेशानी किसी को किसी प्रकार की भाई, जल्दी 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 चल सकते हैं आगे। चलो आगे वाला आप तुम करके दिखाओ मेरे को, आगे वाला आप तुम करके दिखाओ जल्दी से मेरे को। ये वाला क्वेश्चन निकालो, इसका आंसर छठे का, छठे प्रश्न का उत्तर बताओ जल्दी से कितना आएगा। छठे प्रश्न का उत्तर, एक घड़ी दस बजे का समय दर्शा रही है, घंटे की सुई नब्बे डिग्री घूम गई, क्या होगा? अगर दस बजे का समय दर्शा रही है, नब्बे डिग्री घूम जाए तो क्या होगा? ठीक है अनुज, इससे समझ लेना मेरे लाल, सेम है, है ना, इसको देख लेना आ जाएगा समझ में। चलो भाई देख लें, बोले दस बजे का टाइम है गुरुजी, हाँ दस बजे का टाइम है भाई, दस बजे का टाइम हो गया। कितना घूम रही है? बोले नब्बे डिग्री घूम रही है। तो बोले गुरुजी हमको ये पता है कि एक घंटे में तीस डिग्री घूमती है, तो नब्बे डिग्री कितने घंटे में घूमेगी? बोले तीस से नब्बे को भाग कर दो, तीस से नब्बे को भाग कर दो। अगर मैंने तीस से नब्बे को भाग करी तो मुझे वैल्यू मिल जाएगी, कितना मिल जाएगी देखो, बात कर लेते हैं। जब मैंने तीस से नब्बे को भाग कर दी तो मुझे पता चला कि तीस तिया नब्बे, मतलब तीन घंटे का टाइम लगेगा उसको नब्बे डिग्री घूमने में। कितने घंटे का टाइम लगेगा? तीन घंटे का टाइम। तो बस तीन घंटे इसमें जोड़ दो, दस और तीन कितना होगा? तेरह, तेरह बोले तो एक, तो उत्तर कितना आ जाएगा मेरे लाल? एक, एक बच जाएगा। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल ठीक है, थर्ड वाले सारे करेक्ट है। चलो जल्दी से आगे। हम्म, एक सौ अस्सी डिग्री घूम रही है। ये क्वेश्चन तुम खुद से करना होमवर्क में, ठीक है, ये तुम्हारा होमवर्क है, सुन लो, ये तुम्हारा होमवर्क है, इसका आंसर मुझे तुमसे चाहिए कमेंट सेक्शन के अंदर। सारे स्क्रीनशॉट ले लेना, चाहे वीडियो को दोबारा चला के यहां लाके पॉज कर देना, ठीक है। अब बाकी अगर किसी को भी आज वर्दी 2.0, बिहार ट्रिपल एस सी या SSC GD का महापैक, SSC का महापैक, कुछ भी इनरोल करना है, आप लोग मेरा रेफरल कोड लगा सकते हो वाई टू सेवन फोर, वाई दो सौ चौहत्तर। वो बच्चे लगा लेना जिनको मुझ पे ट्रस्ट है, जिनको मुझ पे भरोसा है। कोड का सिर्फ इतना फंडा होता है दोस्त, तुमको लगता होगा सारे टीचर अपना कोड बता रहे हैं, कोड का सिर्फ इतना फंडा होता है कि आप जिस टीचर का कोड लगा रहे हो तो उसको देखकर ऐसा लगता है कि आ, जिसका टीचर का आपने कोड लगाया कि बच्चा इस पर ट्रस्ट कर रहा है, बस इतना फंडा होता है। तो अगर आपको मेरे पे ट्रस्ट है तो आप मेरा रेफरल कोड यूज़ कर सकते हैं, अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हैं कि साहिल सर का कोड है वाई दो सौ चौहत्तर, जिसको लगा के आप वर्दी टू पॉइंट ओ भी ले सकते हो, जिसमें टेस्ट सीरीज, ई बुक्स, ढाई सौ घंटे की लाइव क्लास, डाउट बोल के पूछ पाओगे, पीडीएफ नोट, लाइव और रिकॉर्डेड क्लास सब कुछ मिलेगी। मात्र साढ़े पाँच सौ का ये आपको वर्दी बैच मिल जाएगा। तेरह तारीख से शुरू हो रहा है वर्दी थ्री पॉइंट ओ। बाकी ये आपका जीडी का महापैक है, मैं तो यही सजेस्ट करूंगा ये ले लो। वाई टू सेवन फोर ही मेरा रेफरल कोड है, इस पर भी लगाने के लिए, किसी पर भी लगाना है आपको, आप इजीली जाकर एनरोल कर सकते हैं। ओके पलटन, तो जैसी भी क्लास लगी हो आप आज मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। क्लास को आप लोग लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हाँ, लास्ट क्लास पे होमवर्क के सूरमा कौन है उन पर मैं थोड़ी सी बात कर लेता हूँ। लास्ट क्लास के सूरमास के नाम हमारे क्या क्या हैं, चलो ये है हमारे लास्ट क्लास के सूरमा जिन्होंने होमवर्क के क्वेश्चंस के आंसर्स किए थे, और ये बड़ा अच्छा लगता है मेरे को देखकर क्योंकि कई सारे से नाम मुझे याद हो गए हैं जो लगातार हर एक क्लास में आंसर करते हैं, चाहे वो सलोनी हो, दीप रंजन हो, रितिका हो, या फिर आपका मिलन, है ना, ये सारे के सारे वो हैं जो हर एक राशि है, हर एक क्वेश्चन के आंसर मतलब डेली करते हैं, चाहे दीकू हो, इन सब के आंसर्स में लगातार देखने को मिलते हैं। तो बड़ा अच्छा लगता है कि ये रेगुलर स्टूडेंट है जो होमवर्क के क्वेश्चन के आंसर्स कर रहे हैं हर क्लास के बाद। ये वो क्वेश्चन था, इस पर बात कर लेता हूँ। यहाँ पे लिखा हुआ है ए भाग सी, तो ए की वैल्यू है दो सौ बावन, भाग सी का मतलब है नौ, फिर दे रखा है गुणा, गुणा में दे रखा है डी, डी का मतलब पाँच, फिर अब माइनस माइनस बी बत्तीस और प्लस में ई, ई बोले तो बानवे। इसको सॉल्व करना था, भाग करो जरा, नौ दूनी अट्ठारह, सात बचेगा, नौ अट्ठे बहत्तर, बस अट्ठाईस गुणा पाँच हो जाएगा, यहाँ से तीस पंजे डेढ़ सौ होता है, दो पंजे दस होता है, तो एक सौ चालीस आ गया, माइनस में बत्तीस प्लस में बानवे, इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा यहाँ से आपका साठ, साठ और एक सौ चालीस दो सौ, उत्तर आ रहा होगा ऑप्शन नंबर ए, दो सौ वाले सारे ठीक होंगे, ठीक है, दो सौ बिल्कुल सही उत्तर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए वाले सारे के सारे बिल्कुल ठीक है। मेरी क्लास शाम को चार बजे होती है, एक और अगर किसी और को शाम को भी प्रैक्टिस करनी है, आप लोगों को मतलब ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है, आप लोग शाम को चार बजे भी मेरे साथ इसी चैनल पर जुड़ सकते हो। उसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। कोई भी बैचेस अगर आपको लेने तो सिंपल सा प्रोसेस है, उसके लिए सिंपली आप गूगल बाबा की शरण में चले जाओ, कहीं नहीं जाना है आपको, आपको जाना है गूगल बाबा के पास। जैसे ही आप जाते हो गूगल बाबा की शरण में, आप वहाँ जाके सर्च करते हो अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन, एक ऐसा पेज खुलता है जहाँ से अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन डॉट कॉम पर आप लोग विजिट करते हो। यहाँ ऑल कोर्स की कैटेगरी पर आप लोग जाते हो, इस ऑल कोर्स की कैटेगरी के अंदर गवर्नमेंट जॉब एग्जाम में आप SSC पर जाते हो, फिर जो बैच आपको लेना है, GD, Mahapack, CGL, Bihar triple S C inter level, जो लेना है आप उस पर क्लिक करो। मान लो मेरे को जीडी का महापैक लेना है, मैं आ गया, मैंने जीडी के महापैक पर क्लिक करा। यहाँ पे मैं व्यू ऑफर या एंटर कूपन बाय नाउ किसी पे भी जाऊंगा, व्यू ऑफर पे भी जा सकता हूँ, और कोड में मैं साहिल सर का कोड लिख दूंगा जो होता है वाई दो सात चार दो सौ चौहत्तर। तो वाई दो सौ चौहत्तर लिखकर अप्लाई पर मैं क्लिक करूंगा, अप्लाई करते ही मात्र हज़ार रुपये में मुझे कंप्लीट महापैक मिल जाएगा, ठीक है। चलो हाँ बिल्कुल होगी पवन सर की क्लास, तो अभी के लिए मैं इतना ही रखता हूँ, मिलते हैं आगे। लव यू ऑल, सबको बहुत सारा सा प्यार, थैंक यू सो मच पलटन, और ऐसे ही जुड़े रहो, मैं जितना अपनी तरफ से बेस्ट हो सकता है उतना देने का पूरा प्रयास करूंगा। आई होप कि आज मैंने कुछ आपको ऐसा बताया जो शायद आपको अभी तक नहीं मिला होगा कहीं। मैंने पूरी कोशिश की आपके हर एक वो छोटे छोटे डाउट को क्लियर करने की, तीस क्यों होता है, आधा क्यों होता है, छः क्यों होता है, वो फॉर्मूले में माइनस क्यों होता है, और कल मैं आपको ये बताऊंगा कि थीटा निकालते हैं तो थीटा अगर माइनस में आता है तो क्यों आता है, जिसका जवाब शायद आपके पास नहीं होगा। आपको ये पता होगा माइनस में आता है, लोग कहते हैं थीटा माइनस नहीं होता इसलिए प्लस लिख लो, ठीक है, लेकिन थीटा आया क्यों माइनस में, उसका रीजन क्या है, वो आपको कल की क्लास में बताऊंगा, ठीक है। वो सारे डाउट क्लियर करूंगा, परेशान मत होना, सब कुछ मिलेगा। तो लव यू ऑल, सबको बहुत सारा सा प्यार, thank you so much everyone, जय हिंद। मिलते हैं कल सुबह पाँच बजे, आज शाम चार बजे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच पलटन, जय हिंद सभी को।